मेनी सिक्का मदंस्तमा दियानी को जमीन आस्मान का अंतर इस सब्द के अर्थ में दिखाई देगा आपने एक सब्द सुना होगा संकट मोचक या संकट मोचन यानि कि संकट मोचन जो कहते हैं कि संकट में जो हमें बचाए जो संकट से मुक्ति दिलाए उसको संकट मोचक कहते हैं और मोचन जो होता है वो बोलते हैं मुक्ति को यानि कि जो मुक्ति के द्राइव से मोचन बोलते हैं और जो मुक्ति प्राप्त कर लेता है उसको बोलते हैं मोची अब सवाल ये उठता है कि मुक्त किस चीज से हुए है अपने पाप से अपने राग से अपने जो देश हैं जो महमूरता की जो बंदन हैं जो इर्शा करोध है जो लालच है उससे मुक्त हुए हैं उससे मुक्त हुए किसी वी व्यक्ति को जो अरत होता है उसको मोची बोला गया है यानि कि जो मुक्ति प्राप्त जिसकी हो गई जिसका सारे जिसके भव सागर कट गए जिसके सारे पाप पुन्य यहीं परफी पे खतम हो गए जो भगवान बुद्गा सबसे उच्छतम सावक और सिस्षय रहा है जिसको अरत बोलते हैं जो सबसे उत्तमपद का भगदार और मालिक रहा है, उसको बोलते हैं कि ये मोचित हो गया, ये मोची हो गया, अब वो मोची है, यानि कि जो मुक्त हो चुका है, उसको पाली भासा में मोची बोलते हैं, मोचेती का मतलब होता है, मुक्त करता है, यानि मोचेती अगर सब्द कहीं कहीं ऐसा भी आता है जैसे मोच या मोख या मोक्त या मुक्ति इसको केला कंदली भी कहीं कहीं बोलते हैं क्योंकि जैसे केले के छिलके उसे मुक्त हो जाते हैं फल प्राप्थ होता है वैसा ही इसका भी उपनामिक पढ़ा हुआ है केला तो यह जो संकट मोचक है और यह संकट मोचन है यह दरसल वही लोग हैं जो भखवान गुद्ध के सबसे परम सिस्य रहे और जिनोंने बहुत ज़ादा महनत करके बहुत ज़ादा पढ़के अरत पद को प्राप्त किया और ये सारे अरत भिक्कु रहें अगर आपको कोई अरत भिक्कु मिले और सामने अरत भिक्कु जाए तो आप उसको कह सकते हैं कि वो मोची है क्योंकि मोची जो होता है जो मुक्त हो चुका होता है उसको मोची बोलते है और मोची बहुत सम्मान जरक सब्द है संस्कायत भासा में बाद में खास तोर से जो पाली के सबसे उंचे सब्द हैं जो सबसे गौरव वाले सब्द हैं उनकी क्योंकि सिक्षा चली गई और यहां से भगवान बुद्ध की जो सिक्षा है वो चली गई उनकी जो मूर्तियां थी वो तोड़ दी गई, खंड़ित कर दी गई तो वो सब्द भी गाली बन गए और वो सब्द आज तक भी उन लोगों के साथ चिपके हुए हैं जो लोग सबसे ज़्यादा पड़े लिखे और सबसे ज़्यादा उंचे थे मैंने बहुत सारे सब्द आपको बताये हैं आप देखेंगे सब्द सार में तो आपको ताज जो होगा कि जो सब्द आज के समय के जो दबे कुछले लोग हैं उनकी गाली हैं वो उस समय के सबसे उचे और सम्मानिया सब्द रहे हैं धन्यवाद टीम 22 पर सभी वीडियो बुक कॉपी राइट फिरी हैं आप अपने पोर्टल पर अपने यूटूब पर अपने फेस्बुक पर या किसी भी जो भी एप है उस पर आप यहां से डाउनलोड करकर टीम 22 से या फेस्बुक से या मेरे पेज से कही से भी कोई भी वीडियो ले सकते हैं उसको डाउनलोड कर सकते हैं उसमें अपने नाम का कुछ भी एड कर सकते हैं या अपनी कमेंट रिक कर सकते हैं उस वीडियो का कोई भी पार्ट आप ले सकते हैं उसका प्रिंट मैटिल भी बना सकते हैं उसको किसी भी भासा में आप बदल सकते हैं, उसका आउडियो चेंज कर सकते हैं, उसका वीडियो ले सकते हैं, आप जैसे भी चाहें Team 22 की किसी भी वीडियो का या सारी वीडियो का इस्तमाल कर सकते हैं, ये हमेशा copyright free थी और हमेशा copyright free रहेंगे, हमारा सिर्फ इतना काम होता ह महापुर्सों की जो बाते हैं उन बातों को हम सरल भासा में आम भासा में आप तक पहुंचा देते हैं अब आगे आपना काम है कि आप अपनी भासा में बदल के या ऐसा का ऐसा शेयर करके या इसको आगे भेज कर, या इसका लिंक भेज कर, या इसमेंसे कोई भासा बदल कर, या इसको प्रिंट करकर, या इसको लोड करकर, या डाउनलोड करकर, या इसको टीवी में बच्चों को दिखाकर, या किसी को गिफ्ट करकर, जैसे भी चाहें वैसे इसको आगे तो आप हमें लिख के भीज दीजिये, हम दूसरा वीडियो बनाकर आपको भेज देंगे, आप धम की सेवा में साहक बने, धम आपको खूब लाब ढब देखा, धम आपको लाब देखा, आप धम को लाब देंगे, यह दोनों इंटरचेंज हें, यही धमगी प्राकर्तिक नियम है धन्यवाद गच्छामी अतं शरनं गच्छामी धंधं शरनं गच्छामी संघंशरनंग गच्छामे बुतंशरनंग गच्छामे